हेलो फ्रेंड्स मैं एकता शर्मा और हम आज कर रहे हैं पोइम Trees के Question-Answer। तो जैसे कि Trees पोएम को भी हमने एकदम अच्छे से पढ़ा था, इसमें बताया गया था कि आ, किस प्रकार से गर्मी का टाइम है और बादल है वो आसमान में आए हुए हैं। अब सूरज क्या करता है, बादल आते हैं तो होता है ना कि सूरज कभी बादलों के पीछे जाता है, कभी बाहर निकलता है, तो कभी कहीं पे वो अपनी धूप दिखाता है, कभी कहीं पे। तो ऐसे ही वो बादलों से कभी आ रहा है, कभी बादलों से निकल रहा है, कभी बादलों के अंदर वापस छिप रहा है। तो इस प्रकार से वो एक तरीके से खेल सा खेल रहा है। तो ये जो Emily Dickinson है, ये एक पोइटेस है जो कि बताती है कि किस प्रकार से सूरज है वो अपनी रोशनी दिखाने लगता है। ये मतलब ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ के रूप में दिखाया गया है। ये जो घटना हो रही है बादलों के पीछे सूरज का जाना, फिर बाहर निकलना, सूरज की कभी वो नजरों के सामने आता है, कभी वो गायब हो जाता है। एक तरीके से यहाँ पे सूरज को एसेंट्रिक के रूप में बताया गया है, एक सनके के रूप में, एक जो सनक जिसको विम बोलते हैं, तो इनके रूप में, इसको विम के रूप में दिखाया गया है कि ये सूरज की सनक है जो कि वो कभी इच्छा होती है वहां पे बाहर निकल जाता है, और वो लगभग कहाँ पे फूलों का जो बाग है वहां पे पेड़ों को चमकने के लिए पेड़ों को अपना अपनी रोशनी देना चाहता है। जैसे हमें पता है कि सूरज की रोशनी जिन जो Trees है, जिन जो फ्लावर्स है, जो फ्रूट्स है, जिनको सूरज की रोशनी मिलती है वो ही पेड़ पौधे हैं वो बढ़ते हैं। तो ऐसा ही यहाँ पे सूरज है वो करना चाहता है। इस पोएम के अंदर बताया गया है, एमिली ने बताया है कि कैसे वो अपनी रोशनी है वो बादलों के बाहर आकर के वो अपनी रोशनी फलों के बाग के ऊपर दिखाता है, जिससे कि वो फल है वो एकदम पक करके तैयार हो जाए। तो इस प्रकार बहुत सी जो घटनाएं हैं सूरज जो करता है पेड़ों के साथ, इनके साथ, तो वो सारी चीज है वो यहाँ पे बताई गई है। तो करते हैं हम यहाँ पे अपने जो क्वेश्चंस है उन क्वेश्चन को करते हैं। जैसे पोएम तो मैंने एकदम अच्छे से समझा दी, Question-Answer पढ़ने से पहले एक बार पहले आप वापस से पोएम को पढ़ लो, अगर अच्छे से याद है देन आपको Question-Answer में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है अपना, Enamouring the ear, what enamours the ear. तो देखो इसमें बोला है कि enamouring the ear, what enamours the ear. Ear को कौन एनामर्स का मतलब होता है आसक्त करना। तो यहाँ पे बोला है कि कौन सी ऐसी चीज है जो ईयर्स को, uh, कान, हमारे कानों को आसक्त करती है। तो देखो यहाँ पे आंसर देखो, with sunrise small creatures like bees, gannets etcetera come out. कि जो सनराइज होता है, जब सूरज की धूप निकलती है तो जो छोटे छोटे क्रिएचर होते हैं लाइक बीज, मधुमक्खियां, गैनेट्स, मतलब जो कीट पतंगे होते हैं, तो वो सारे कम आउट मतलब बाहर आ जाते हैं धूप लेने के लिए। सभी जीवों को भी धूप की आवश्यकता होती है। तो the sound of the movement is like music which enamours the ear. तो देखो the sound of the movement, कि उनके मूवमेंट की, जो उनके मूवमेंट की उनकी जो हलचल होती है, गतिविधियां होती है, उनकी जो साउंड होती है वो एक म्यूजिक के समान होती है, विच एनामर्स द ईयर, जो कानों को आसक्त करती है, हमारे कानों को एकदम से मधुर स्वरों से भर देती है, उसको बोलते हैं।
सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। The sun shone whole at intervals then half then utter hid what do you understand about the sun here? देखो the sun shone whole at intervals कि जो इंटरवल टाइम होता है, मतलब जो बीच का जो समय होता है उसके अंदर सूरज है वो छुप जाता है, then half then utter hid, कभी आधा छुपता है, कभी पूरा का पूरा छिप जाता है। तो ये सारी लाइन देखो पोएम में आई हुई है, आपको पोएम अगर समझ में आ गई तो ये क्वेश्चन समझ में आएगा, ऐसे तो देखो समझ में नहीं आएगा। What do you understand about the sun here? आप यहाँ सन से क्या समझते हो? ये जो सन दे रखा है, ये सन वर्ड से आप क्या समझते हो? तो आंसर करते हैं अपने। Here the sun is like a whimsical monarch. Whimsical मतलब सन की। तो देखो हर एक चीज को मुझे यहाँ पे डिफाइन करने की शायद अब आवश्यकता नहीं है, क्योंकि पोएम आपने अच्छे से क्लियर की है। तो एक ही चीज को बार बार मैं क्या बोलूं, इससे बढ़िया मैं आंसर पढ़ देती हूँ आपको और एक साथ ही थोड़ा सा नरेट कर दूंगी। Here the sun is like a whimsical monarch, कि ये एक सन की मोनार्क सम्राट के जैसा, अ, सूरज यहाँ पे बताया गया है। वो comes out of state of cloud, और उस सूर्य की स्टेट देखो संपत्ति क्या बताई है, क्लाउड्स को बताई है, जो अपनी संपत्ति क्लाउड से बाहर आता है। At will to help the orchards grow, जो ओचार्ड्स है मतलब जो फूलों के जो बाग है, सॉरी फलों के जो बाग है, अ, उनको ग्रो मतलब उनको उगाने में या उनको मतलब एकदम पक करके तैयार करने में उनकी हेल्प करेगा, हेल्प करता है बाहर निकल करके। जो ओचार्ड्स बताए हैं, अ, उनको ग्रो करने में, उनको तैयार करने में सूरज है वो अपना जो संपत्ति है बादल, उन बादलों से बाहर आकर के उनकी वो हेल्प करेगा। तो वो क्या हुआ, जो हेल्प कर रहा है, जिसकी अपनी मर्जी है कि मैं कहाँ बाहर निकलूं कहाँ नहीं, जिससे हमें जीवन प्रदान होता है, तो वो एक मोनार्क के समान हो गया ना, सम्राट के जैसा। तो सूरज को एक विम्सिकल यानी सन की बताया गया है, ऐसे नहीं उसकी इच्छा होगी वहीं पे वो बाहर आएगा, ऐसा वो सम्राट है जो अपनी संपत्ति, और उसकी संपत्ति क्या है, बादल, उनके पीछे से वो, अ, बाहर निकल के आ जाता है और वो ओचार्ड्स को ग्रो करने देता है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। देखो why is the bird careless on the fence, कि जो, अ, why is the bird careless, कि जो बर्ड है वो केयरलेस कैसे हो, अ, क्यों है, अ, लापरवाह क्यों है, ऑन the fence, fence यानी जो बाड़ है, तो जो बाड़ की दीवार है या जो बाड़ है वहां पे पक्षी है वो केयरलेस क्यों है। The bird sitting on the fence is lazing about in the warmth of the morning sun, so it is careless. तो देखो केयरलेस क्यों है, अब देखो पक्षी हो चाहे कीट पतंग हो चाहे छोटे छोटे बीज हो चाहे, अ, Trees हो, हर एक को सूरज की जो गर्माहट है या जो मॉर्निंग सन जो होता है वो गर्माहट लेने की जरूरत सबको होती है। देखो अगर किसी को सरवाइव करना होता है तो उसको सूरज की धूप चाहिए, विटा-, विटामिन डी का ये स्रोत माना जाता है। तो अगर विटामिन डी अपने को चाहिए तो इसका सोर्स क्या है, ओनली सन, जो मॉर्निंग सन या फिर जो सन की जो, अ, अपने को जो गर्माहट मिलती है, जो वार्मथ मिलती है, उससे ही हम सर्वाइव करते हैं। <clears throat> तो देखो इसमें पक्षियों को पूछा है कि वो केयरलेस होकर के फेंस पे क्यों बैठे हैं। तो the bird sitting on the fence is lazing about in the warmth of the morning sun, की जो मॉर्निंग सन है उसकी गर्माहट को लेने के लिए वो एकदम लेजिंग मतलब एकदम रिलैक्स हो रहे हैं, वो थोड़ा सा आलस के साथ में बाड़ पे बैठे हुए हैं। सो इट इज केयरलेस, इसलिए वो क्या है, केयरलेस है, लापरवाह है। On silver matters charmed a snake, what does the snake symbolize. देखो स्नेक भी यहाँ पे क्या है, वो भी क्या कर रहा है, सूरज की गर्मी है वो ले रहा है, एकदम चमक रहा है। <clears throat> तो on silver matter charmed a snake, ये पोएम की लाइन है, एकदम अच्छे से मैंने डिफाइन करी थी आपको। What does the snake symbolize, यहाँ पे स्नेक है वो किसका प्रतीक है, क्योंकि वो भी जब सूरज की धूप में चमकता है तो एकदम सिल्वर जैसा लगता है, चांदी के जैसा लगता है, वो भी धूप सेकने के लिए बाहर आ जाता है, अपनी उस गुफा से बोल सकते हैं, अपनी उस बिल से बोल सकते हैं, या जहां, जहां पे भी वो छुपा हुआ है वहां से वो बाहर आ जाता है। तो इसका आंसर देखते हैं। देखो the snake symbolises the creature, the snake symbolizes the creature which live on the land and get energy from the sun for their life. तो देखो the snake symbolises the creature, कि स्नेक है वो एक ऐसे क्रिएचर को सिंबलाइज करता है, ऐसे क्रिएचर का ये प्रतीक है which live on the land, जो कि लैंड पे रहता है, and get energy from the sun, और वो सन से एनर्जी प्राप्त करता है फॉर देयर लाइफ, अपने जीवन के लिए। तो वही बात है, वही चीज मैं बता रही हूँ कि अपने सर्वाइवल के लिए सूरज से पशु हो, पक्षी हो, चाहे फ्रूट वगैरह हो, फल वगैरह हो, कोई भी ट्री हो, सबको क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए होती है। और वो एनर्जी कहाँ से मिलती है, जैसे वाटर से मिलती है वैसे ही सन से भी उनको मिलती है, और उसी के थ्रू वो सर्वाइव करते हैं। तो यही चीज स्नेक की बताई है। The snake symbolises the creature which live on the land, क्योंकि लैंड पे ही रहते हैं, which live on the land and get energy from the sun for their life. Next question देखते हैं अपने। Bright flowers lit a calyx. तो देखो जो कैलिकस होता है, कैलिकस को देखो मैंने एकदम पहले से आपको बताया था कि कैलिकस को क्या बोलते हैं। एक बार थोड़ा सा क्वेश्चन पढ़ने से पहले हम कैलिकस को एक बार वापस देख लेते हैं, अगर आप भूल गए तो। कैलिकस को बोलते हैं बाह्य दलपुंज। जैसे कोई फ्लावर है, फ्लावर क्या, उसको हम बड बोलेंगे। फूल खिलने से पहले कली होता है, कली को बड बोला जाता है। तो जो बड होता है उसकी देखो रक्षा करने के लिए उसके चारों तरफ एक आवरण सा बना होता है, पत्ते वगैरह उस फूल को थोड़ा सा ढक करके रखते हैं, तो उसको बोलते हैं बाह्य दलपुंज। तो bright flowers lit a calyx, interpret the line in your own word. अपने शब्दों में इस लाइन को इंटरप्रेट, इंटरप्रेट होता है व्याख्या करना, तो अपने शब्दों में इस लाइन की क्या करनी है, व्याख्या करनी है। तो देखो answer, in the morning most flowers bloom, कि सुबह के समय बहुत से जो फ्लावर है वो ब्लूम करते हैं, खिलते हैं। They colourful petals come out of their outer green cover. तो वही चीज देखो कैलिकस के बारे में बताया कि देयर colourful petals, उनके जो कलरफुल यानी रंग बिरंगी जो पीटल्स है, जो पत्तियाँ हैं, वो comes out of their outer green cover, कि अपने बाहरी जो ग्रीन कवर है, मतलब जो उसको ढक करके रखता है, जो उसकी रक्षा करता है, उससे वो बाहर निकलती है पत्तियाँ। And spread their fragrance in the air, और अपनी जो फ्रेग्रेंस है, अपनी जो खुशबू है, वो हवा में स्प्रेड करती है, फैलाती है, उसको बोलते हैं कैलिकस। तो यहाँ पे कैलिकस को देखो डिफाइन करके बता दिया है। <clears throat> तो इसके बाद में देखो हम करते हैं what do you understand by the psalteries of summer, कि what do you understand, आप क्या समझते हैं by the psalteries of summer, मतलब समर टाइम में, गर्मी के टाइम में जो साल्ट्रिज है, साल्ट्रिज का मतलब होता है जो अच्छे अच्छे जो मधुर गीत होते हैं उनका संग्रह। तो ग्रीष्म काल में या गर्मी के टाइम में जो मधुर जो गीत है या मधुर जो भजन है, उनके संग्रह से आप क्या समझते हैं, तो ये क्वेश्चन है, इसको हमें यहाँ पे डिफाइन करना है। तो देखो साल्ट्रिज मतलब मैंने भजन बोला ना, देखो रिलीजियस सॉन्ग होते हैं, गीत मतलब कौन से रिलीजियस होते हैं, धार्मिक होते हैं, और धार्मिक होते हैं उनको भजन बोला जाता है। तो यहाँ पे साल्ट्रिज वर्ड को देखो डिफाइन कर दिया। Psalteries means collection of religious song sang by bards in praise of God. तो देखो बार्ड्स, बार्ड्स कौन होते हैं, जो भाट वगैरह होते हैं ना, जो लोग ये फोक सॉन्ग गाते हैं, उनको बोलते हैं बार्ड। तो psalteries means collection of religious song, psalteries का मतलब होता है रिलीजियस सॉन्ग का कलेक्शन, धार्मिक जो गाने हैं उनका कलेक्शन, यानी भजनों का कलेक्शन। संग बाय बार्ड, जो कि बार्ड्स के द्वारा गाए जाते हैं, इन प्रेज ऑफ गॉड, भगवान की प्रशंसा में। देखो जैसे देवनारायण जी की फड़ वगैरह जो बांसते हैं, पढ़ते हैं रामदेव जी की, तो उसमें धार्मिक सॉन्ग का ही तो कलेक्शन होता है, और उसको गाते कौन है, बार्ड्स गाते हैं, और किसकी प्रशंसा में, भगवान की प्रशंसा में ही बोलते हैं, तो उनको साल्ट्रिज बोला जाता है। Here psalteries refer to the different sound in nature produced by trees, bees, gnats and other small creature with the coming out of the sun in the morning during summer. तो देखो क्या बताया है कि है यहाँ पे psalteries refer to the different sound in nature, कि यहाँ पे ये जो साल्ट्रिज है वो रेफर करता है डिफरेंट साउंड को, एक अलग साउंड को इन नेचर, प्रकृति के अंदर जो प्रोड्यूस किया जाता है किसके द्वारा, by tree, bees, nuts and other small creature, जो कि मतलब जो पेड़ों के द्वारा, पेड़ों के पत्तों की जो सरसराहट होती है उससे जो साउंड निकलता है, बीज जो भिन भिन आती है उससे जो साउंड निकलता है, नट्स मतलब जो कीट पतंगे होते हैं उनसे जो साउंड निकलता है, या फिर दूसरे जो स्मॉल क्रिएचर है जो अपना साउंड निकालते हैं, अपनी आवाज निकालते हैं, और उससे जो साउंड निकलता है, जो आवाज आती है, उसको यहाँ साल्ट्रिज के रूप में रेफर किया गया है। With the coming out of the sun, जो कि सूर्य के बाहर आने के साथ में क्या हो जाते हैं, इन द मॉर्निंग, सुबह के टाइम ड्यूरिंग समर।
मतलब समर टाइम में सुबह के समय सूर्य के बाहर आने के साथ में ही जो ट्रीज, बीज, नट्स और दूसरे स्मॉल क्रिएचर्स के द्वारा प्रोड्यूस किया गया, निकाला गया जो साउंड है, डिफरेंट साउंड है, उससे यहाँ साल्ट्रीज का मतलब है। यहाँ पे वो धार्मिक भजन नहीं है। होता क्या है एक्चुअल मीनिंग, उसका लिटरेरी मीनिंग अगर हम बोले तो भजन होता है जो कि बार्ड के द्वारा गाया जाता है, लेकिन यहाँ पे साल्ट्रीज क्या है, जो साउंड यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है trees, bees, nuts, other small creature के द्वारा, कब, समर टाइम में और मॉर्निंग टाइम के अंदर जब, uh, uh, with the coming out of the sun, ये जरूरी है। तो these sounds are soothing to the ear like psalteries, और ये जो साउंड होते हैं वो सूथिंग मतलब राहत पहुंचाते हैं, किसको, टू द ईयर, कानों को पहुंचाते हैं, लाइक साल्ट्रीज, जैसे कि साल्ट्रीज मतलब जैसे भजन हमें एकदम, आ, मतलब आराम या राहत देते हैं, वैसे ही, आ, ये जो साउंड आते हैं इनके पशु, अ, पक्षियों के, पेड़ों के, ये सारे साउंड भी हमारे कानों को क्या देते हैं, सूथिंग देते हैं, राहत पहुंचाते हैं, आराम देते हैं। How would you explain the image of the hindered flag? तो देखो यहाँ पे ये हिंडर्ड है, आई है यहाँ पे ये। तो हाउ वुड यू एक्सप्लेन, तो यहाँ पे पूछा है कि आप कैसे एक्सप्लेन करोगे किसको, हिंडर्ड फ्लैग जो है मतलब बाधा डालते हुए, हिंडर्ड मतलब होता है बाधा डालने वाले जो फ्लैग है, जो झंडे हैं, आप उसकी व्याख्या कैसे करोगे। तो the image of the hindered flag, ये भी देखो पोएम के अंदर दिया गया वर्ड है, मैंने अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था, अगर आपको नहीं समझ में आई हुई है पोएम तो एक बार फिर से आप देख लीजिए, ये जो आंसर है वो आप ऑटोमेटिकली अपने आप से भी लिख सकते हैं। The image of the hindered flag describe the opening of the calyx of buds like the opening of the, uh, folds of flags. मतलब इसमें क्या बताया, जो, uh, कैलिकस होता है जैसे ही वो, uh, उससे जो, um, बड निकलता है, जो कली निकलती है, एकदम वैसे ही क्या है ये, like the opening of the fold of flag, जैसे फ्लैग का फोल्ड खुलता है, धीरे धीरे खुलता है, वैसे ही बर्ड का जो कैलिकस है वो खुलता है। When होस्टेड मतलब होस्टेड होता है फहराना, मतलब जब झंडे को फहराया जाता है तो उसके जो फोल्ड, उसके जो मोड़ खुलते हैं, सेम वैसे ही जो कैलिकस है वो कैलिकस अपने आप को अलग करता है, उससे बड है वो बाहर निकल करके फ्लावर बनता है। The petals within calyx come out, कि जो पीटल्स होती है वो कैलिकस के अंदर से बाहर आती है, blossom into flower on their, on their stems like flags unfurled on poles. तो क्या बताया देखो, जो, कैलिकस से जो पीटल्स है पत्तियाँ बाहर आती है और वो ब्लोजम एकदम खिल जाती है, इंटू फ्लावर, फ्लावर के रूप में खिल जाती है, ऑन देयर स्टेम्स, अपने जो स्टेम्स है, जो, डंठल है उसके ऊपर, बाहर से वो एकदम फूलों के रूप में खिल जाती है, जैसे कि फ्लैग को अनफर्ल किया जाता है, उसको खोला जाता है पोल यानी डंडे के ऊपर। The flower wave in the air as flag do on pole, और वो जो फूल होता है वो भी कैस-, क्या करता है, वो भी वेव करता है हवा के अंदर, वो भी हिलता है, जैसे कि झंडा अपने, अ, पोल्स पे, अपने डंडों के ऊपर जैसे झंडा फहराया जाता है, झंडा हिलता रहता है, वैसे ही फ्लावर है वो, अ, वेव करता है हवा के अंदर। तो देखो जो झंडा है यहाँ पे वो बताया गया है फूल को, और यहाँ पे जो अनफर्ल हो रहा है वो बताया गया है फूल जो एकदम से खिल जाता है, जो बर्ड कैलिकस से बाहर निकल के आ जाती है। तो ऐसी चीजों को यहाँ बताया गया है। पोल जो है यहाँ पे डंडा जिसके ऊपर झंडा टंगा हुआ है वो एक क्या है, अपना जो फ्लावर का जो, जो पूरा जो पौधा है उसको बताया गया है। तो इस प्रकार से यहाँ इनकी तुलना की गई है। Why does the poet capitalize pronouns referring to the sun? तो इसमें पूछा है कि पोइट जो सन को रेफरिंग करने वाले जो प्रोनाउन है उसको पोइट कैपिटलाइज क्यों कर, कर रही है, मतलब क्यों लिख रही है, क्योंकि ये Emily Dickinson है, लेडी है, तो हम लिख रही बोल रहे हैं। तो देखो इसका आंसर देखते हैं। In the poem the poet has presented the sun as supreme power. तो सन को कैसे सुप्रीम पावर के रूप में यहाँ पे प्रेजेंट किया गया है, लाइक गॉड, जैसे भगवान, जैसे भगवान को हम कैपिटलाइज करते हैं, उसके, उससे संबंधित कोई भी वर्ड होता है उसको कैपिटलाइज करते हैं, तो उसी के समान यहाँ पे सन को भी सुप्रीम पावर के रूप में दिखाया गया है। Which is the source of all life, जो कि सभी जीवन का क्या है, सोर्स है। And energy on the earth, और पृथ्वी के ऊपर सभी एनर्जी का संपूर्ण रूप से जो जीवन है उसके सोर्स है। Without the sun growth is impossible, बिना सन के कोई भी ग्रोथ नहीं हो सकती, किसी की भी नहीं हो सकती, ह्यूमन बीइंग की भी नहीं हो सकती। Since all pronouns referring to God are capitalize, कि इसीलिए क्या है, जो सारे प्रोनाउन जो कि गॉड को रेफरिंग करने वाले हैं वो सारे कैपिटलाइज है। The poet has capitalize all pronouns referring to the sun, और इसीलिए पोइट ने क्या किया है, सभी जो प्रोनाउंस है जो कि सन को रेफर कर रहे हैं उनको कैपिटलाइज किया है। एकदम सिंपल सी बात है, क्योंकि गॉड के वे में यहाँ पे जो सूर्यदेव है उनको बोला गया है, हम भी उनको सूर्यदेव ही बोलते हैं। देखो देव के रूप में, गॉड के रूप में हम उसको बोलते हैं। तो देखो लास्ट क्वेश्चन है अपना, और सबसे इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं, ये जो सेंट्रल आइडिया है या जो थीम होती है, जो क्रिटिकल अप्रिसिएशन होता है, वो हर पोएम का आपको याद होना ही चाहिए। तो देखो लास्ट करते हैं अपन, discuss the central idea of the poem. तो the poem Trees by Emily Dickinson. तो सेंट्रल आइडिया तो आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो गया होगा, I hope आपको पोएम समझ में आ गया, आपको इतने क्वेश्चन बता दिए तो सेंट्रल आइडिया तो समझ में आ ही गया। The poem, the poem Trees by Emily Dickinson describes a summer day. एक समर डे के बारे में वो डिस्क्राइब कर रही है, मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था। इन द मॉर्निंग ब्रीज, की जो मॉर्निंग ब्रीज होती है उसमें Trees क्या करते हैं, स्विंग करते हैं, वो झूमते हैं, मतलब सुबह सुबह जो हवा चलती है, ठंडी ठंडी हवा, सुहावनी हवा, उसमें Trees क्या करते हैं, स्विंग करते हैं, पत्ते हिलाते हैं अपने। The sun appears and disappear behind cloud, यही चीज बताई गई है कि सूरज है वो कभी बादलों के पीछे जाता है, कभी वहां से वो डिसअपियर गायब हो जाता है, पीछे चला जाता है, कभी अपीयर होता है, कभी वो प्रकट होता है, मतलब एक विम्सिकल वे में सूरज को यहाँ बताया है। Small creature sing their psalteries, तो साल्ट्रीज के बारे में हमने पूरा पढ़ लिया, जो छोटे क्रिएचर है वो अपनी साल्ट्रीज को गाते हैं। Birds and animals enjoy the morning warmth, और जो एनिमल है, जो बर्ड्स है, वो मॉर्निंग वार्मथ मतलब सुबह की जो सुहावनी जो धूप होती है वो एकदम गर्मी चिलचिलाती नहीं लगती। देखो गर्मियों के टाइम में क्या होता है, दोपहर के समय जो धूप होती है वो एकदम अपने को अच्छी नहीं लगती है, उसको हम इंजॉय नहीं कर सकते। लेकिन जो मॉर्निंग वार्मथ है समर टाइम में, उसको हम इंजॉय करते करते हैं। तो बर्ड्स और एनिमल है, वो मॉर्निंग वार्मथ को एंजॉय करते हैं। एंड फ्लावर ब्लूजम और जो फूल है वो ब्लूजम करते हैं, खिल जाते हैं, सुबह सुबह खिलते हैं, देख लेना चाहिए। And leave their fragrance in the air और सेम लाइन है ये देखो, पीछे भी आए थे क्वेश्चन में, और अपनी जो फ्रेग्रेंस है वो फ्रेग्रेंस को फ्रेग्रेंस को हवा में वो क्या करते हैं, लीव करते हैं, छोड़ देते हैं। मतलब हवा में अपनी खुशबू को वो बिखेर देते हैं, फूल, फूलों की खुशबू बिखेर देते हैं वो सुबह सुबह हवा के साथ साथ सबको वो आ, मतलब फील की जाती है, सबके द्वारा उसको सूंघा जाता है, फील किया जाता है, उसकी स्मेल सब जगह चारों तरफ फैल जाती है। तो I hope आपको ये जो पोएम है Trees, ये भी आपकी क्लियर हुई है, अच्छे से आपको पूरी समझ में आ गई। तो अगर आपको समझ में आ रही है, अच्छी लग रही है, then आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए, जिससे मुझे पता चले कि मैं जो पढ़ा रही हूँ वो आपको समझ में आ रहा है, आपको अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा। Okay, bye, have a nice day.